नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में एक और पोर्टफोलियो को रिव्यू करेंगे। एंड दोस्तों इस वीडियो में हम कंपनीज को, स्टॉक्स को थोड़ा अलग तरीके से रिव्यू करेंगे, जिससे आपका इन्वेस्टमेंट नॉलेज थोड़ा और इंक्रीज होगा एंड एक स्टॉक को, एक कंपनी को कैसे देखते आपका जो नजरिया है वो भी काफ़ी बहुत चेंज हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले जिनका ये पोर्टफोलियो, ये पंजाब से बिलोंग करते हैं, इनका एज है thirty years and by profession एक मैकेनिकल इंजीनियर है। इन्होंने अपना Investing जर्नी स्टार्ट किया 2019 से। ओके, तो चलिए देख लेते कि कैसा इनका पोर्टफोलियो एंड कैसे इस पोर्टफोलियो को और बेटर बनाया जा सकता है। सो, इन्होंने टोटल इन्वेस्टमेंट किया है दस लाख पच्चीस हज़ार का एंड करेंटली पोर्टफोलियो का साइज 9.9 Lakh का बन चुका है, यानी कि 32,000 का हो रहा है लॉस, यानी कि 3% का लॉस अभी पोर्टफोलियो में चल रहा है। इन्होंने अपने पोर्टफोलियो में बहुत ज़्यादा स्टॉक नहीं ऐड किया, 10 Lakh के पोर्टफोलियो में 10 स्टॉक ही इन्होंने ऐड किया है। एंड ऐसा नहीं कि 2019 से इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट किया बट फिर भी पोर्टफोलियो में कोई प्रॉफिट नहीं है, बीच में तो बुल मार्केट भी था, सारे स्टॉक चले थे तब। तो दोस्तों रीज़न ये है कि 2019 से जो इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट किया था तो बुल मार्केट के टाइम पे इन्होंने अपना प्रॉफिट बुक भी किया एंड फिर से एक नया पोर्टफोलियो इन्होंने रिसेंट टाइम में क्रिएट किया। ओके, तो चलिए देखते हैं। तो पहला कंपनी इनके पास है आरती इंडस्ट्रीज, 41,500 का इन्वेस्टमेंट, 8% का हो रहा है इनको लॉस। तो आरती इंडस्ट्रीज के ऊपर आज ही हमने एक वीडियो पोस्ट किया, ओके, मेन चैनल पे जाके आप देख सकते हो आज का पहला वीडियो, जहाँ पे हमने डिटेल में डिस्कस किया कि आरती इंडस्ट्रीज में एक्चुअली में हुआ क्या है एंड आज स्टॉक गिरा क्यों इतना ज़्यादा, 8% जो गिरा स्टॉक वो क्यों गिरा है। तो वो वीडियो देखेंगे तो काफ़ी हद तक आपको बहुत कुछ क्लियर हो जाएगा दैट आरती इंडस्ट्रीज में चल क्या रहा है एंड आगे क्या हो सकता है। मैं आपको शॉर्ट में बता देता हूँ कि मैनेजमेंट क्या गाइडेंस प्रोवाइड कर रहा है। तो 2024 फाइनेंशियल ईयर जो अभी चल रहा है, ऑलरेडी अप्रैल से स्टार्ट हो चुका है, तो वॉल्यूम ग्रोथ आएगा 25% का, ईबीटा ग्रोथ कंपनी एक्सपेक्ट कर रहा है 20% का and revenue growth company expect कर रहा है 30 से लेकर 35% का। तो मेरे लिए ये ग्रोथ काफ़ी है, आपके लिए क्या काफ़ी है आप देखिए, बट मुझे तो अच्छा ही लगता है अगर ये ग्रोथ कंपनी या पे आप कह सकते हो एक्चुअली में दिखा पाता है, क्योंकि ऐसा अपना तो गाइडेंस है, पर फिर भी शॉर्ट टर्म न्यूज़ की वजह से स्टॉक गिर जाता है, वो स्टॉक मार्केट में होता रहेगा, but I think long term के लिए होल्ड एंड कंटिन्यू आप कर सकते हो। देन आवास फर्नीचर 51,800 का इन्वेस्टमेंट, 14% का हो रहा है लॉस। तो आवास में एक्चुअली में ऑलरेडी काफ़ी गिरावट हो चुका है एंड इन्होंने बहुत ही हाई लेवल पे इन्वेस्टमेंट नहीं किया है। तो Aavas is a good company, management काफ़ी अच्छा है, बट रिसेंटली एमडी ने काफ़ी बड़ा माल बेचा है, जिस वजह से एक नेगेटिव एनवायरनमेंट क्रिएट हो चुका है ये कंपनी के अराउंड। अदरवाइज बिजनेस ग्रो कर रहा है तो आई थिंक ग्रोइंग वाले बिजनेस को आप होल्ड कर सकते हो। Then Asian paint and डेढ़ Lakh के आसपास का इन्वेस्टमेंट है, अभी कुछ खास प्रॉफिट नहीं है, but it's a good company, strong company, margin expansion आगे जाकर हमको देखने को मिल सकता है, तो आप सिंपली होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो। बट एशियन पेंट एक लार्ज कैप है, हाई बेस है एंड साथ ही साथ कंपटीशन काफी आ रहा है एंड कंपटीशन आने से क्या होगा कि सेक्टर में सप्लाई बहुत बढ़ जाएगा, बेसिकली ओवर सप्लाई आएगा एंड ओवर सप्लाई के टाइम पे क्या होता है कि कंपनीज के सेल्स को थोड़ा कम हो जाते हैं, जो कि इस टाइम में हम लोग को जो MDF industry like green panel, तो वो इंडस्ट्री में जो चीज़ देखने को मिला वो पेंट इंडस्ट्री में मे भी आगे जाकर देखने को मिल सकता है, तो वो एक थ्रेट जरूर है।
Then next company Bajaj finance 2.75 Lakh का इन्वेस्टमेंट, 4% का प्रॉफिट, बढ़िया कंपनी, स्ट्रॉन्ग है, बढ़िया मैनेजमेंट है, ग्रोथ भी बहुत ही बढ़िया आ रहा है, तो आप सिंपली होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो। देन एक कैंपस, तो इधर पे 31,000 का इन्वेस्टमेंट, 14% का लॉस। तो Campus is a good company and I think that Campus इस बार का जो रिजल्ट है वो अच्छा पोस्ट कर सकता है, क्योंकि एक साल पहले जो मार्जिन था इस बार उस हिसाब से जो मार्जिन है वो बेटर आ सकता है। तो कैंपस का नंबर मे भी अच्छा आ सकता है, प्रॉफिट में ग्रोथ काफ़ी बढ़िया देखने को मिल सकता है एंड बिजनेस वाइज भी मुझे कैंपस काफ़ी अच्छा लगता है। तो लॉन्ग टर्म के लिए अगर होल्ड करना है आपको तो आप कर सकते हो। तीन डीमार्ट डेढ़ Lakh का इन्वेस्टमेंट है, चार परसेंट का लॉस है। तो DMart is a strong and consistent company, तो लॉन्ग टर्म के लिए आप रख सकते हो कंसिस्टेंट ग्रोथ के लिए। उसके बाद है फाइन ऑर्गेनिक, तो इधर पे one lakh thirty seven thousand का इन्वेस्टमेंट, तीन परसेंट का हो रहा है इनको लॉस। तो फाइन ऑर्गेनिक भी अच्छा कंपनी, ग्रोइंग कंपनी है, हो सकता है एक दो क्वार्टर का नंबर थोड़ा खराब आए, मार्जिन में प्रेशर देखने को मिल सकता है, पॉसिबिलिटी है, बट लॉन्ग टर्म के लिए it's a good company. Then है हैप्पीएस्ट माइंड, सोलह हज़ार आठ सौ का इन्वेस्टमेंट, इधर पे हो रहा है लॉस। तो इस बार हैप्पीएस्ट माइंड ने जो नंबर पोस्ट किया वहाँ पे ग्रोथ तो सेल्स में बढ़िया है, बट प्रॉफिट में कुछ खास ग्रोथ देखने को मिला नहीं है, तो वो एक नेगेटिव पॉइंट जरूर है, बट लॉन्ग टर्म बेसिस पे देखा जाए तो it's a good company, but near term challenges रहेगा। हैप्पीएस्ट माइंड के बाद जो नेक्स्ट कंपनी इनके पास है वो आईटी स्पेस है एंड कंपनी इन्फोसिस। तो इधर पे 72,300 इन्वेस्टमेंट, सात परसेंट का हो रहा है इनको loss. Infosys is a good and growing company, तो इसको होल्ड एंड कंटिन्यू किया जा सकता है, बट अगेन टेक पूरे सेक्टर में जो टेक सेक्टर है वहाँ पे प्रेशर तो रहेगा नियर टर्म, तो वो चैलेंज जरूर है near term. Then last company Relaxo and 98,000 का इन्वेस्टमेंट, 14% का लॉस। तो आज कंपनी का रिजल्ट आएगा, अभी तक मैंने देखा नहीं है जब मैं वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो रिलैक्सो का रिजल्ट आएगा, देखेंगे कैसा रिजल्ट है एंड उस बेसिस पे आपको डिसीजन लेना चाहिए एंड क्या करना चाहिए, तो वो हम मेन चैनल पे वीडियो डाल देंगे, तो चाहो तो आप एक बार मेन चैनल को जाके सब्सक्राइब जरूर कर सकते हो। ओके, 98,000 का इन्वेस्टमेंट है, तो कंपनी तो अच्छा है एंड मार्च का नंबर मे बी थोड़ा ख़राब आ सकता है मार्जिन टर्म में, क्योंकि एक साल पहले मार्जिन रिलैक्सो का वो थोड़ा ज़्यादा था। मैं आपको बता देता हूँ इन शॉर्ट, तो एक साल पहले कंपनी का जो मार्जिन था मार्च क्वार्टर में वो 16% का था। ओके, 16%, सॉरी लिख देता हूँ 16%। एंड लास्ट क्वार्टर दिसंबर में अगर देखेंगे तो मार्जिन जो है वो 11% का था। ओके, तो इस बार अगर इंप्रूव होके 12-13% तक भी जाता है मार्जिन, तो भी आप कह सकते हो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे मार्जिन ड्रॉप होगा, तो प्रॉफिट में थोड़ा सा इस चीज़ का इंपैक्ट रह सकता है। ओके, तो प्रॉफिट ग्रोथ में भी बहुत ज़्यादा देखने को ना मिला, इस टाइम में पीई भी काफ़ी है। तो अभी देखते पहले रिजल्ट कैसा था, उस बेसिस पे आपको एक डिसीजन लेना चाहिए कि होल्ड करना है या एलोकेशन थोड़ा सा कट करके दूसरे कंपनी में डाला जा सकता है। ओके, अभी दोस्तों ये है इनका main main portfolio, overall portfolio. आपको कैसा लगा आप इनको नीचे कमेंट करके जरूर बताना। अभी जैसे मैंने आपको बताया वीडियो के स्टार्टिंग में कि इस पोर्टफोलियो को थोड़ा सा अलग तरीके से हम रिव्यू करने की कोशिश करेंगे। तो अभी तक जो भी हमने बताया वो वहाँ पे कुछ अलग तो नहीं था, जो हम नॉर्मल बेसिस पे हमारे फ्रेमवर्क को लगा के डिस्कस करते वो ही किया। अभी सबसे पहले तो आई होप कि आप लोगों ने जो हमारा डबल इंजन या ट्रिपल इंजन का वीडियो है वो देखा होगा। अगर नहीं देखा है आप ज़रूर जाके मेन चैनल पे जाइए, Guide to Investing चैनल पे बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, प्लेलिस्ट आपको मिलेगा how to make ten X return and वहाँ पे डबल इंजन ट्रिपल इंजन सारे वीडियोस आपको मिल जाएंगे। ओके, कंसेप्ट समझना बहुत ज़रूरी है।
अभी ये जो 10 स्टॉक टोटल आपके पोर्टफोलियो में है, ओके, इनमें से कितने स्टॉक में आपको पता है क्या कितने स्टॉक में इधर पे डबल इंजन प्ले कर सकता है या ट्रिपल इंजन प्ले कर सकता है, क्योंकि जो मल्टी बैगर रिटर्न बनता है वो डबल इंजन के थ्रू ही बनता है, ट्रिपल इंजन के थ्रू ही बनता है, जो मल्टी बैगर रिटर्न होता है, राइट। तो अभी 10 में से देखते, ट्राई करते, कोशिश करते पता लगाने की दैट कितने स्टॉक में हमको डबल इंजन प्ले करता हुआ देखने को मिल सकता है, कितने स्टॉक पे पॉसिबिलिटी काफ़ी कम है। हालांकि 100% गारंटी के साथ तो कोई बोल नहीं सकता कि इधर पे डबल इंजन काम करेगा इधर पे नहीं करेगा, हम पॉसिबिलिटी एंड प्रोबेबिलिटी के ऊपर बात करेंगे। देखिए तो 10 में से सबसे पहला कंपनी आरती इंडस्ट्रीज। तो आज के दिन आरती का पी आपको 33 के आसपास कुछ दिखेगा, ओके, एंड आगे जाके मार्जिन एक्सपांड करेगा, रेवेन्यू ग्रोथ आएगा, वॉल्यूम ग्रोथ आएगा, तो मे भी इधर पे डबल इंजन प्ले कर सकता है, ओके, इसको छोड़ देते। उसके बाद है आवास। तो आज के दिन आवास का अगर आप देखेंगे जो प्राइस टू बुक है, ओके, क्योंकि फाइनेंस कंपनी है, प्राइस टू बुक देखा जाता है, तो आवास का प्राइस टू बुक आज 3.6 पे, तो कम तो नहीं है, क्योंकि एच डी एफ सी बैंक, बड़े बड़े बैंक्स देखेंगे तो उनका भी जो प्राइस टू बुक है वो लगभग इतना ही है। यानी कि इधर पे री रेटिंग, जो पीई री रेटिंग है डबल इंजन का जो एक इंजन है वो है पीई री रेटिंग, ओके। एक तो अर्निंग्स ग्रोथ है एंड दूसरा है पीई री रेटिंग। अर्निंग्स ग्रोथ में जितना ग्रोथ होएगा तो वो रिटर्न आपको स्टॉक में मिलेगा, बट पीई अगर री रेट नहीं करता है तो बहुत बड़ा रिटर्न नहीं बनता है। तो क्या पीई री रेटिंग का पॉसिबिलिटी है आवास में? तो मुझे थोड़ा कम लग रहा है इस टाइम पे। उसके बाद एशियन पेंट, तो एशियन पेंट का पी आप सब लोगों को पता है कि ऑलरेडी काफ़ी हाई है, तो इधर पे भी पीई री रेटिंग का जो चांस है वो काफ़ी कम है। बजाज फाइनेंस मैं खुद ओन करता हूँ, बट इधर पे भी पीई री रेटिंग का चांस बहुत कम है, क्योंकि बजाज फाइनेंस आज बहुत बड़ा कंपनी है, लार्ज कैप कंपनी है, एंड इसका प्राइस टू बुक अगर देखेंगे तो सेवन टाइम्स के आसपास आप देखिएगा, तो इधर पे पी री रेट होने का पॉसिबिलिटी एज ऑफ नाउ कम है। उसके बाद एक कैंपस, तो कैंपस का पी आज के दिन तो आपको हंड्रेड के आसपास मिलेगा, तो इधर पे भी पीई री रेटिंग का पॉसिबिलिटी एज ऑफ नाउ कम है। उसके बाद है डीमार्ट, अभी डीमार्ट का पाँच साल पहले भी सौ का पी था, आज भी हंड्रेड का पी है, तो पीई रीरेट तो डीमार्ट के केस में हुआ नहीं है, जो भी अर्निंग्स में ग्रोथ था वही रिटर्न स्टॉक ने दिया है, राइट। तो डीमार्ट में हंड्रेड से ऊपर पीई जाने का पॉसिबिलिटी थोड़ा कम है, तो इधर पे भी पीई रीरेटिंग यानी कि डबल इंजन काम करने का पॉसिबिलिटी कम है। उसके बाद है फाइन ऑर्गेनिक, तो फाइन ऑर्गेनिक को इस टाइम में छोड़ देते हैं क्योंकि इसका पीई जो है वो आई थिंक इस टाइम में मे भी सही नहीं है। क्यों? क्योंकि आज तेईस का पी है एंड अगर कल रिजल्ट पोस्ट करता है एंड प्रॉफिट गिरता है कंपनी का तो पीई बढ़ जाएगा, तो इसको हम छोड़ देते हैं। एंड उसके बाद है हैप्पीएस्ट माइंड, तो हैप्पीएस्ट माइंड का भी पी कुछ कम नहीं है, अगर पी देखेंगे तो आज 57 है, तो एक टेक कंपनी 57 का एज ऑफ नाउ पी है और कितना पी बढ़ जाएगा, तो रीरेटिंग का चांस एज ऑफ नाउ थोड़ा कम है। एंड हैप्पीएस्ट माइंड के बाद इन्फोसिस है, तो इस टाइम में तो टेक कंपनीज एक्चुअली में अपने जो एवरेज पी है वहाँ पे जा रहे हैं। इन्फोसिस का एवरेज पी दस साल का दस या फिर बीस पे है, एंड करेंट पी अगर देखेंगे वो आपको बाईस पे दिखेगा, तो रीरेटिंग का पॉसिबिलिटी कम है, थोड़ा पी और नीचे आ सकता है। उसके बाद लास्ट कंपनी रिलैक्सो जो कि मोस्ट एक्सपेंसिव फुटवेयर स्टॉक है, पीई आज 138 का है, तो पीई रीरेट होने का पॉसिबिलिटी रिलैक्सो में तो बहुत ही कम है।
यानी कि जो टोटल 10 स्टॉक आपके पास है इनमें से 8 स्टॉक ऐसे जहाँ पे पीई रीरेटिंग का पॉसिबिलिटी हमको थोड़ा कम लग रहा है। ओके, ऐसा नहीं कि रिटर्न नहीं बनेगा, रिटर्न तीन चीज़ों से बनता है, एक है अर्निंग्स ग्रोथ, उसके बाद है पीई रीरेटिंग एंड उसके बाद है मार्जिन एक्सपांशन। तो मार्जिन कौन से कंपनी का कितना वो तो इंडिविजुअली मुझे इतना याद नहीं है, तो मार्जिन को थोड़ा छोड़ देते। एंड, uh, पीई रीरेटिंग का जो इंजिन है वो 8 कंपनी में काम करने का पॉसिबिलिटी बहुत कम है। तो आप कह सकते हो कि ये बाकी जो कंपनीज है, ये जो 8 कंपनीज है, तो इधर पे जितना ग्रोथ इनके अर्निंग्स में, प्रॉफिट में आएगा, उतना हमको जो स्टॉक में रिटर्न है वो बनता हुआ देखने को मिल सकता है। ओके, ये मोटा मोटे हमने थोड़ा सा प्रोबेबिलिटी के ऊपर बात करने की कोशिश की है। अभी देखिए आप कैसे टाइप के इन्वेस्टर, आपको कितना रिस्क लेना है एंड कितने टाइप के लिए आप होल्ड करेंगे एंड उस बेसिस पर आप स्टॉक्स को ऐड करने के बारे में सोच सकते हो। जैसे कि लार्ज कैप के अंदर ही हम टाइटन के ऊपर, वीबीएल के ऊपर, एसआरएफ के ऊपर काफ़ी डिस्कस करते हैं, क्योंकि इनका पी ठीक ठाक मुझे लगता है। टाइटन में पी रीरेटिंग, रीरेटिंग का या वीबीएल में इनका पॉसिबिलिटी बहुत कम है, बट एसआरएफ में भी पॉसिबल है। ओके, बट इनका अर्निंग ग्रोथ आने का पॉसिबिलिटी बहुत अच्छा है, स्ट्रॉन्ग अर्निंग्स ग्रोथ हमको आगे देखने को मिल सकता है, कंसिस्टेंट ग्रोथ हमको देखने को मिल सकता है। तो ये लार्ज कैप के अंदर है। मिड कैप स्मॉल कैप के ऊपर आपको हमारे मेन चैनल के ऊपर अपडेट मिलते रहेंगे। तो दोस्तों ये था इनका ओवरऑल पोर्टफोलियो, आपको कैसा लगा एंड आपके हिसाब से क्या कुछ चेंजेस करना चाहिए आप इनको नीचे कमेंट करके जरूर बताना। चलिए अभी देख लेते हैं कि लॉन्ग टर्म में टोटल कितना वेल्थ ये पोर्टफोलियो क्रिएट करके दे सकता है। तो टोटल इन्वेस्टमेंट हमने राउंड फिगर में 10 Lakh का ही लिया है एंड अगर एक्सपेक्टेड रिटर्न हम लेते हैं इधर पे 16% का एवरेज एंड अगर 15 साल के लिए होल्ड करते तो ये जो 10 Lakh का पोर्टफोलियो है ये 92 Lakh तक चला जाएगा आफ्टर 15 ईयर्स। एंड अगर आप थोड़ा और कंटिन्यू कर लेते हो यानी कि 20 ईयर्स अगर कंटिन्यू कर लेते हो तो ये 10 Lakh का पोर्टफोलियो 1.9 करोड़ तक जा सकता है अगर आपको एवरेज 16% का रिटर्न मिले। तो दोस्तों ये था आज का हमारा Portfolio Review का वीडियो। आई होप कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो एक लाइक जरूर कर देना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, साथ ही साथ बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर देना। तो ऐसे अपडेटेड वीडियोस आपको डेली बेसिस पे मिलते रहेंगे। नीचे Upstox का लिंक आपको मिल जाएगा, चाहो तो उसके थ्रू आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो एंड हमारा प्राइवेट लर्निंग ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो फॉर लाइफ टाइम, जहाँ पे आपको कोई कॉल और टिप नहीं मिलेगा। मेरे जो खुद के ट्रेड्स होंगे शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म, तो वो मैं आपके साथ शेयर करता जाऊँगा for life time. Plus daily basis पे बहुत सारे लर्निंग कंटेंट मिलेंगे जिससे हर दिन आप एक बेटर इन्वेस्टर बनते चलेंगे। तो वीडियो देखने के लिए दोस्तों बहुत बहुत शुक्रिया, मिलते अगले वीडियो में। Bye bye.